हेलो अब्रीवन कैसे हैं आप सब वेल्गम बैक टू माई चानल शादियों का सीजन चल रहा है और स्किन में डलनेस है ब्राइटनिंग इफेक्ट्री है तो आज का वीडियो उसी के उपर है मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ उप्टन स्क्रब एंड उप्टन फेस सबसे पहले मैं या पर डालूँगी एक चमच बेसन बेसन में प्रोटीन होता है आईरन भरपूर मातरा में होता है और यह हमारे स्किन के लिए एक नैच्रल क्लिंजर का काम करता है यह स्किन में लगाने से जो हमारे सेल्स होते हैं वो न्यू सेल्स आते हैं और डेट स्किन remove होती है فिर इसके बाद हम इस میں add करेंगे दो चमच coffee powder scanning को reduce करता है अगर आपके skin में swelling हो गई है या आपके skin dull हो गई है तो उसको cure करता है साथी साथ आपके skin को brightening effect को देने में काफी हद तक help करता है पिर इसके बाद मैं इस में add कर रही हूँ लicarish powder अगर आप स्किन की ब्राइटिनिंग में इंट्रस्टेड है या अपने स्किन को संटैन रिमूप करना चाहते हैं दाग धबे हटाना चाहते है तो मुलटी का पाउडर का यूज़ जरूर कीज़े क्योंकि विटामिन C से बरपूर होता है स्किन से टैनिक रिड्यूस करता है प्रॉमेंटेशन हो गई है तो वह रिड्यूस करता है दाग धबे हुई साथ में हटाता है फिर इसके बाद हम इसमें एट करेंगे कच्छा दूर जितना इसे मिक्स करने के लिए आपको लगे उतना आप यापे कच्छा दूर एट कर दीजिए रौ मिल्क में जो है देता है और हमारे स्किन को सॉप्ट और सफल बनाता है मिक्स करने के बाद आप ये लास्ट में यहापे हैट करी हूं टू टेबल स्पून क्रेश्ट शुगर शुगर में लास्ट में इसलिए है ताकि वो सबके साथ मेल्ट ना हो जाए आप जो हमने स्क्रब तेयार किया है आपको ये तुरंत यूज़ करना है ऐसा नहीं कि आपने बना के छोड़ दिया थोड़ी देर बाद आप यूज़ कर रहे हैं तो फिर वो अच्छे से स्किन पे स्क्रब नहीं कर पाएंगे आप इसको तुरंत ही अपनी बोड़ी पे स्किन पे जहां भी आप इसको करता है साथी साथ जो इसके ग्रानल है वो हमारे पोर्स को डीप लिक्सीन करने का काम करते हैं स्किन को अच्छे से एक्सफूलियेट करते हैं और ड्राइ भी नहीं होने देते जितने भी इंग्रिडिक वे नहीं आप यूज़ कि हैं वो स्किन की ब्राइटरिंग के लिए और आपकी ब्रेट स्किन है उसको बहुत ही अच्छे से रिमॉप करते हैं और स्किन में एक नैच्छल क्लिंजर की तरह आपकी स्किन में काम करते हैं आप इसे बोडी में कहीं भी अपलाई कर सकते हैं या हाथों में पैरों में जहां पर भी आपको स्किन डल लगती है टैन पर यहां पर scrub कर लेंगे तो उसके बाद जो है इस scrub को आप 5 मिनट के लिए छोड़ दीजे अपने skin पे और जब थोड़ा साथ जो है आपको लगी की सूख गया है तो फिर जो है आप उसको जो है वाश कर लीजे आपको पहले ही यूज में बहुत ही अच्छे result मिलेंगे skin एकदम soft feel होगी सफल feel होगी और आपको मतलब skin एक brightening effect छोड़के जाएगा आपके skin पे तो अपना optan pack बनाने के लिए आप सबसे पहले मैं ले रही हूँ sandalwood powder एक चमच इसमें natural oil होता है जो हमारी skin को hydrate रखता है moisturize रखने का काम करता है साथी साथ अकद sun damage हो गया आपके skin में तो उससे भी आपके skin को यह बहुत अच्छे से cure रखता है फिर इसके बाद मैं इसमें add करी हूँ rose petal powder जितने भी powder में आप यूज किये हैं सारे else goodness के हैं एक चमच आप हम उसको यूज करेंगे किसी भी उपटन में जो है इसके बिना वो उपटन अधूरा है फिर हम इसमें add करेंगे आमपा हल्दी ले रही हूँ मैं यह आधा चमच healthy antibacterial property होती है जिसमें जो हमारी skin से डाग धबे reduce करती है pimples की problem है तो उसको भी reduce करती है फिर मैं यह आप यूज कर रही हूँ butter milk आप चाहें तो दही भी यूज कर सकते हैं but butter milk is good option क्योंकि यह जो है हमारी skin से डाग धबे बहुत अच्छे से reduce कर देता है हमारी skin को dry भी नहीं होनी देता pigmented skin है तो उसको भी बहुत अच्छे से cure करता है तो इस pack को यह जितना mix करने के लिए लगे आप उतने यह पे add कर दीजे और एक अच्छा सा mixture तियार कीचे तो यहाँ पर आपका open pack बनकर ready है चंदर का जो powder है आपकी skin को sun damage से protect करता है natural oil होता है इसमें जो हमारी skin को brightening effect देता है साथी साथ skin को moisturize रखता है hydrate रखने का काम करता है skin infection हो गया है तो उससे भी fight करने में काफी help करता है बात करूं मैं अगर rose petal powder की तो यह जो है इसमें भी natural oil होता है जो आपकी skin को soft and खुबसूरत दिखाता है sensitive skin है तो आप इसका definitely use कर सकते हैं आपको बहुत अच्छा result मिलेगा skin इससे glowing बनती है इसमें होता है vitamin E and vitamin C जो दोनों ही skin की brightening में बहुत जादा help करते है basin लगाने से जो है उसके जो granule होते है वो आपकी skin में जब जाते हैं तो आपके pores को deeply clean करते है साथी साथ आपकी skin में blood circulation का जो flow है उसे fast करते हैं जिससे हमारी skin glowing बनती है younger बनती है या दाग धबबे की कोई problem है तो वो reduce हो जाता है skin को गहराई से साफ करता है extra sebum हो जाता है उसे निकालने में help करता है जिससे कि हमारी skin में अगर पिंबल्स की problem है या फिर acne हो गए है उसके दाग धबे हैं तो वो नहीं होता है साथी साथ जो है ये हमारी skin के जो cells होते हैं नई cells को निकालने में बहुत ही अच्छा help करता है जिससे कि हमारी skin जो है glowing बनती है hydrate रहती है हमारी skin को अगर आप as a face wash यूज़ करेंगे तो आप अगर इसको continue यूज़ करते हैं तो दो या तीन दिन में आपको बहुत ही अच्छा result मिलता है देखने के लिए तो यहाँ पर मैंने फेस उप्टन जो हमारा था उसको apply किया है अब जो है उसको छोड़ दिया है थोड़ी देर के लिए जब इस सूख जाएगा तो देन जो है हम इसे scrub करते हुए circular motion में छोटे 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 तब जो है इसको ठंडे पानी से जो है wash कर देंगे पहले ही य जो मैंने आपके साथ शेयर किया है स्किन को मॉस्चराइज करिए सो मिलती हो नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक क्या एंड बाब बाई